Hello Friends, आज मैं बनाऊंगा सूजी और आलू की हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। इसे बनाने के लिए ज़्यादा समय की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसे आप बिल्कुल इजीली बना सकते हैं, बहुत ही आसान है इसे बनाने के लिए और यह बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी नाश्ता होता है। बच्चों और बड़े के लिए भी बहुत ही हेल्दी नाश्ता होता है। बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बनता है यह आलू और सूजी की रेसिपी। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आलू और सूजी की टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया हुआ है और कढ़ाई में लगभग दो गिलास मैंने पानी लिया। पानी में मैं ऐड करूँगा एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच नमक। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक ऐड करने के बाद यहाँ पे 250 ग्राम मैंने सूजी लिया हुआ है और 250 ग्राम सूजी को थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से मैं पानी में ऐड करूँगा और फिर चलाऊँगा। थोड़ा थोड़ा सूजी को ऐड करना है और चलाते रहना है। इस तरह से चला के लगभग चार से पाँच मिनट में सूजी का जो हमारा डो है वो तैयार हो जाएगा बिल्कुल अच्छे तरीके से। इस तरीके से मैंने देख सकते हैं पाँच से छः मिनट में ये सूजी का डो मेरा तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने छः उबला हुआ आलू लिया हुआ है। इसमें मैंने दो प्याज बारीक कटा हुआ ऐड कर दिया, चार हरी मिर्च और थोड़ी सी धनिया। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर लिया हुआ है। इन सारी चीज़ों को भी आलू में मिक्स कर दूँगा, ऐड कर दूँगा। और ऐड करने के बाद एक चम्मच यहाँ पे मैं जीरा भी ऐड कर दूँगा। इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद एक चम्मच टेस्ट के अनुसार से मैंने यहाँ पे नमक को ऐड किया। नमक को ऐड करने के बाद इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो इन सारी की चीज़ों को मैं मिक्स कर लूँगा, सबसे पहले अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगा। तो ये देखिए मैंने सारी चीज़ों को इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लूँगा। बिल्कुल मैंने देख सकते हैं मैं यहाँ पे अच्छे तरीके से पूरा मिक्स कर लिया है। इस तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद अब मेरा सूजी का जो डो है जो मैंने तैयार कर लिया वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब उसको बिल्कुल आटे जैसा पूरा गूँथ लेना है। थोड़ी सी तेल लिया मैंने यहाँ पे और तेल लेके इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से आटे जैसा मैं गूँथ लूँगा। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे तरीके से आटे जैसे मैंने गूँथ लिया है। अब इसकी छोटी छोटी रोटी जैसा लोई बना लूँगा। अब देख सकते हैं इस तरीके से मैं इसे मुझे लोई बना लेना है और इसमें जो हमारा आलू का जो मसाला है वो मसाला मैं इसमें भरूंगा। इस तरीके से मैं बना लूँगा बिल्कुल अच्छे तरीके से।
अब इसमें ये मसाला मैं भर दूँगा। भरने के बाद इसे पूरा पैक कर दूँगा। इस तरीके से आप देख सकते हैं, ऐसे मुझे पैक करना है। ये मैं पैक कर रहा हूँ। तो इस तरीके से मैं पहले पैक कर लेता हूँ। इस तरीके से सारी लोहे में कटोरी जैसा बना के और मसालों को या आलू के मसालों को भर लेना है। और इसको उसके बाद दोस्तों हमें बेलना नहीं है, बिल्कुल सिर्फ रोटी जैसा, कचौरी जैसा हमें बना के रखना है। बस इस तरीके से मैं पैक कर लिया और पैक करने के बाद मैं इसको सारे इसी तरह से रखूँगा मैं। तो ये देखिए ढाई सौ सूजी में मेरा दस रोटी बना हुआ है। अब इन सारी रोटियों को मैं फ्राई कर लूँगा, तल लूँगा तेल में। यहाँ पे मैं लोहे का कढ़ाई लिया हुआ है और उसमें आधा लीटर रिफाइन तेल लिया हुआ है और रिफाइन तेल में मैं इन रोटियों को तल रहा हूँ। फ्रेंड्स, सूजी और आलू से बना हुआ यह नाश्ता बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होता है। तो इन सारी रोटियों को आप अच्छे तरीके से बिल्कुल लाल होने दें और बिल्कुल अच्छे तरीके से पकने दें, जैसा कि मैं पका रहा हूँ। तो इस तरीके से मैं अच्छे तरीके से पका रहा हूँ। ये जब भी हमारा लाल हो जाएगा तभी हम समझ जाएंगे कि ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है। तो हमें अभी टाइम लगेगा फ्रेंड्स, लगभग सात से आठ मिनट तक दोनों साइड से पलट के पकाएं बिल्कुल अच्छे तरीके से। बने रहे वीडियो में, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं मेरा एक साइड से पक चुका है, अब दूसरी साइड से मैं इस तरीके से पलट रहा हूँ। तो इस तरीके से पलटने के बाद दूसरी साइड से भी पक जाएगा और कंप्लीट हो जाएगा। जब यह बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाएगा तब मुझे इसे निकाल लेना है और निकालने के बाद वापस से बचा हुआ जो सारी रोटियां हैं उसे भी मैं तल लूँगा बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल लाल हो जाएगा, आप देख सकते हैं। इस तरीके से लाल होने के बाद ही मैं निकाल रहा हूँ फ्रेंड्स। अब देखिए कितना फुला फुला और बहुत ही लाजवाब नाश्ता बना है ये, देख सकते हैं फ्रेंड्स। बिल्कुल बहुत ही अब फूल चुका है रोटियां सारे। अब बाकी बचा हुआ भी मैं सारी चीज़ों को फ्राई कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं और फ्राई कर सकते हैं, बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सारी रोटियों को मैंने फ्राई कर लिया है। हमारी दस रोटी बनी थी, दस रोटियों को फ्राई कर लिया है। अब मैं आप लोग को तोड़ के दिखाता हूँ इसे कि कितना बहुत ही सॉफ्ट और लाजवाब बना है। आप देख सकते हैं। अब इसे किसी भी चीज़ से, चटनी से खा सकते हैं। यहाँ पे मैंने शेजवान चटनी लिया हुआ है खाने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग को तोड़ के दिखाता हूँ। वाह, बहुत ही टेस्टी बना है फ्रेंड्स। इस तरीके से देखिए आप भी ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी में बस इतना ही। फ्रेंड्स अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे ज़रूर सपोर्ट करें। Thank you friends.